नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. And सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे India vs Qatar match का जो बिल्डअप है वो ऑलरेडी भाई फुल ऑन मोड में चालू हो चुका है। नो डाउट फैंस तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है, लेकिन उसके अलावा यहाँ पे प्लेयरों ने भी mind game before the match खेलना चालू कर दिया है। यहाँ पे जो कतार के स्टार स्ट्राइकर है अलमोएज अली, जो कि अल्दो एल के लिए खेल रहे हैं और काफ़ी अच्छे फॉर्म में खेल रहे हैं, उन्होंने कल एक स्टेटमेंट दिया है कि भाई India is a stubborn team and India के साथ जब हम पहले भिड़े थे और अभी की जो indian football team है उसमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है और इंडिया के पास एक एडवांटेज है कि वो यहाँ पे होम पे खेल रहे हैं तो उनको क्राउड का सपोर्ट भी मिलेगा। तो बेसिकली उन्होंने यहाँ पे इंडिया को कंफर्टेबल करने की कोशिश की है, जो कि बिल्कुल हमें होना नहीं है, क्योंकि चाहे भले ही हमने पास्ट में कतार के सामने जीरो जीरो ड्रॉ किया हो, जीरो वन से हारे हो एंड कतार यहाँ पे उनका जो रिसेंट फॉर्म है उतना अच्छा ना रहा हो, लेकिन हम सबको याद रखना चाहिए कि Qatar last year world cup खेल के आ रही है, डिफेंडिंग एशियन कप चैंपियन है एंड कार्लोस कोरेस जैसा tactically very very good manager उनके पास है, तो बिल्कुल ही हमें लाइटली नहीं लेना है। अगर हम यहाँ पे कतार के सामने कुछ भी रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, चाहे वो तीन पॉइंट हो चाहे एक पॉइंट हो, हमें हमारी इस साल की बेस्ट फुटबॉल खेलनी पड़ेगी, तभी जाके आप यहाँ पे कतार के सामने कुछ रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकते हो। और एक चीज़ हमें यहाँ पे याद रखनी है कि कुवैत के सामने हम क्यों मैच जीते थे। कुवैत के सामने हम कोई बेटर गेम प्ले करके मैच नहीं जीते थे, tactically we were better than Kuwait, that's why we won that match. तो हमें सेम चीज़ यहाँ पे कतार के सामने भी रिपीट करनी पड़ेगी कि टैक्टिकली अपने आप को काफ़ी ज़्यादा क्या बोलते हैं कि ऑन पॉइंट यहाँ पे फील्ड के ऊपर एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, तभी जाके आप यहाँ पे इस मैच को निकाल पाओगे। क्योंकि कतार ने जो अभी नई टीम ये बिल्ड कर रहा है कार्लोस कोरेस, उसमें कुछ यंगस्टर भी डाले हैं एंड वो काफ़ी ज़्यादा लिथल है। So it's not going to be easy, but I think अगर हमने हमारी बेस्ट फुटबॉल खेली then definitely we have a chance, उसमें कोई डाउट होना नहीं चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे indian football फैंस के लिए एक और खुशखबरी है कि यहाँ पे India vs Qatar का जो मैच है वो यहाँ पे आप JIO CINEMA में free में देख सकते हो, तो that's a great to know. और यहाँ पे स्पोर्ट एटीन ने अनाउंसमेंट किया है कि इंडिया के जितने भी वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के होम मैचेस है, यानी कि ये कतार वाला मैच, नेक्स्ट जो अफगानिस्तान वाला होम मैच होगा और उसके बाद जो कुवैत वाला होम मैच होगा, ये तीनों ही मैच आप यहाँ पे स्पोर्ट एटीन एंड JIO CINEMA के ऊपर देख पाओगे, तो free में देखने को मिलेगा एंड काफ़ी सारे लोग इसको चेकआउट भी कर पाएंगे, तो that's great to know. उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे भाई AIFF ने कुछ यहाँ पे indian football के फ्यूचर के रिगार्डिंग दो तीन की डिसीजन लिए, जिसमें सबसे पहला तो है भाई यहाँ पे VAR. जी हाँ गाइस, VAR का हम सबको पता है कि पिछले कुछ टाइम से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे indian football में डिस्कशन हो रहा है। तो हमारे जो जनरल सेक्रेटरी एम सत्यनारायण, उन्होंने कल बोला है कि we are planning for this VAR and उसके लिए हम प्रिपेयर कर रहे हैं, लेकिन उसको इंप्लीमेंट करने में उन्होंने बोला है कि two thousand twenty five twenty six season से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम VAR ISL and I-League दोनों में इंप्लीमेंट करेंगे। लेकिन उन्होंने बोला कि दो सबसे बड़े चैलेंज है, एक तो सबसे पहला चैलेंज तो कॉस्ट का है, जो कि हमारे जो लास्ट जनरल सेक्रेटरी थे उन्होंने वही बोल के वो गए हैं कि we don't have a funds. तो इन्होंने भी बोला है कि भाई कॉस्ट को कहाँ से हमें मैनेज करना है वो सबसे बड़ा चैलेंज रहेगा। और अगर हम ऑल ओवर the world देखें तो यहाँ पे जो VAR है उनका जो कॉस्ट है वो अगर हम इंडियन पर्सपेक्टिव से देखें तो ISL के लिए यहाँ पे एक सीजन का थर्टी टू फोर्टी करोड़ लगेगा और अगर I-League भी साथ में इंक्लूड करें तो सिक्सटी करोड़ तक आपको एक सीजन में लग सकता है। तो इतना पैसा कहाँ से लाएंगे, तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्या बोलते हैं कि क्लब्स को भी इसमें कॉस्ट बियर करना पड़ेगा, क्योंकि ऑल ओवर the world वही होता है कि ऐसा नहीं होता कि जो लीग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं या फिर जो नेशनल बॉडी है वो सारी कॉस्ट बियर करता है, यहाँ पे क्लब को भी उनके लिए पैसा देना पड़ेगा। तो क्या क्लब्स इसके लिए रेडी है, वो सबसे बड़ा चैलेंज है। तो पहले तो एक कॉस्ट का चैलेंज आ गया, दूसरा चैलेंज है कि आपके ऑफिशियल्स को उनके लिए रेडी करना, क्योंकि आपका जो अट्ठारह बीस महीने का आपने बोला कि जो एक पूरा फीफा का प्रोसेस है उसके थ्रू आपको गुजरना पड़ता है, तो उसमें आपके जो ऑफिशियल्स हैं उनको यहाँ पे फीफा ने जो एक एकेडमीज अपॉइंटमेंट की है वहाँ पे उनको ट्रेनिंग के लिए भेजना पड़ता है। क्या इतना आपके पास मैन पावर है। I think let hope so कि जो आपने नो डाउट 25 26 सीजन का बॉल तो दिया, लेकिन प्रॉपर तरीके से आप इस इसको इंप्लीमेंट करें, ना कि हड़बड़ाहट में या फिर आपने एक बॉल दिया है तो कर दीजिए। I think phase manner में अगर जाएंगे कि पहले भाई प्ले ऑफ के कुछ ISL मैचेस, फिर उसके बाद आप पूरा ISL, फिर I-League, अगर इस तरह से जाएंगे तो बेटर तरीके से आप टेक्नोलॉजी को यहाँ पे क्या बोलते हैं कि इंप्लीमेंट भी कर पाएंगे। क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करना एक बात है और उसको जो यूज़ करने वाले बंदे हैं वो क्या उस टेक्नोलॉजी का पूरा नॉलेज और किस तरह से रखते हैं वो सबसे बड़ा चैलेंज है। क्योंकि हमने ऑलरेडी टॉप लीग्स में भी देखा है कि यहाँ पे VAR तो है वहाँ पे, चाहे प्रीमियर लीग हो, ला लीगा हो, बाकी लीग्स हो, लेकिन हमने वहाँ पे भी ब्लंडर होते हुए दिखे। वो इसीलिए है क्योंकि जो ऑफिशियल्स है उनको उनकी पूरी मतलब जो आप, आप, आप ट्रेनिंग या फिर जो भी चीज़ बोले वो नहीं मिली है या फिर उसका वो नहीं कर पाए या क्या बोलते हैं सही तरीके से यूटिलाइजेशन। तो हमें यही देखना है कि हमारे जो ऑफिशियल है वो फुल्ली प्रिपेयर हो ताकि इस तरह की चीज़ें बाद में ना हो एंड इसको कम किया जाए। बेसिकली होगी तो सही लेकिन कम किया जाए। तो let hope so कब तक हमें यहाँ पे VAR है वो indian football सिस्टम में देखने को मिलता है। दूसरा जो एक डिसीजन यहाँ पे AIFF ने लिया है वो भी एक का, काफ़ी की की डिसीजन है indian football के फ्यूचर के हिसाब से, वो है यहाँ पे Age fraud को रोकने के लिए रोकने के लिए यहाँ पे टेनर व्हाइट हाउस थ्री मेथड को या फिर यूज़ करने वाले हैं और उसके लिए उन्होंने कल टेंडर भी निकाला है एंड India में जो लेबोरेटरीज है उनको यहाँ पे इन्वाइट किया है कि यहाँ पे जो टेनर व्हाइट हाउस थ्री मेथड है बेसिकली उसमें जो आपका राइट रिस्ट होता है उसका यहाँ पे बोन का जो होता है वो एक्सरे किया जाता है एंड उसके ऊपर से यहाँ पे बोन की मेचोरिटी देख के उसको स्कोर किया जाता है, स्केलेटन का भी मेचोरिटी देखा जाता है एंड उसके हिसाब से यहाँ पे 24 टू 48 आवर्स में बोला गया है कि आपको यहाँ पे रिजल्ट देना पड़ेगा। उससे पता चलेगा कि भाई बंदे की या फिर बंदी की एज क्या है एंड Age fraud रोकना चाहिए क्योंकि this is one of the क्या बोलते कि आ, क्या बोलते कि आपका एक कोर इश्यू है। अगर आप हमारी नेशनल टीम में भी अभी देखें तो कुछ ऐसे प्लेयर है कि जिनकी रियल एज नहीं है और इसका इंपैक्ट पड़ता है। इनका परफेक्ट एग्जाम्पल है नाइजीरिया। नाइजीरिया को कुछ साल पहले बोला जा रहा था कि भाई ये वर्ल्ड उन्होंने सारे ही जो यूथ लेवल के वहाँ के टूर्नामेंट है वो जीत रखे थे और बोला जा रहा था कि भाई ये यहाँ पे फाड़ देंगे, लेकिन सारे ही टूर्नामेंट उन्होंने Age fraud के चलते जीते थे। उन्होंने अंडर सेवनटीन में आप अंडर ट्वेंटी, अंडर ट्वेंटी टू प्लेयर खिला रहे हो, अंडर ट्वेंटी के टूर्नामेंट में आप अंडर ट्वेंटी थ्री प्लेयर खिला रहे हो, तो इससे आप, आप फुटबॉल को ग्रो नहीं कर पाओगे। आपको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे जाना पड़ेगा। सो let's see यहाँ पे इसका क्या रिजल्ट और किस तरह से इसको इंप्लीमेंट किया जाता है एंड कौन यहाँ पे ऑन बोर्ड आता है वो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग सा बन जाता है। उसके बाद बात करते हैं और एक यहाँ पे जो फीफा का आ, क्या बोलते हैं कि टैलेंट डेवलपमेंट delegation है वो यहाँ पे India आ चुका है। arsene wenger भी आज आ रहे हैं, लेकिन उससे पहले तीन चार लोग यहाँ पे आ चुके हैं और उन्होंने यहाँ पे एम सत्यनारायण के साथ यहाँ पे मीटिंग की है regarding the new FIFA AIFF academy in the Bhubaneswar. तो उसको किस तरह से इंप्लीमेंट किया जाए एंड उसके लिए कोच और सारी चीज़ें भी अपॉइंटमेंट हो चुकी है, तो उसका भी यहाँ पे प्लान आगे बढ़ रहा है। तो that's also great to see. उसके बाद बात करनी है यहाँ पे भाई जो फुटबॉल के सुपरस्टार थे David Beckham वो हम सबको पता है कि रिसेंटली इंडिया विजिट थे एंड उसमें उन्होंने हर चीज़ यहाँ पे हर लोगों के साथ यहाँ पे क्या बोलते हैं कि फोटो खिंचवा ली, चाहे वो बॉलीवुड के स्टार हो, क्रिकेट के स्टार हो, लेकिन जो सबसे मेन चीज़ थी कि indian football के बारे में बात होनी चाहिए वो कहीं पे नहीं हुई। और फाइनली एक मीडिया हाउस ने उनको बेस लास्ट में वो क्वेश्चन पूछ ही लिया कि भाई indian football के बारे में क्या सोचते हो, तो उन्होंने बेसिकली बोला है कि आपके पास देखिए फाउंडेशन तो है, लेकिन और भी ज़्यादा आपको ग्रास रूट एकेडमीज के ऊपर काम करना पड़ेगा। क्योंकि उन्होंने बोला मैंने अपना जो फुटबॉलिंग करियर है वो पाँच छः साल में स्टार्ट किया था, संडे लीग्स में खेलता था, क्योंकि यहाँ पे बिना पैसे कि आपको आप खेलने को मिलता है सिर्फ एंजॉय करने के लिए, और वहाँ से आपका स्टार्ट होता है। उन्होंने एमएलएस का एग्जांपल दिया कि अभी सभी एमएलएस कप के पास वो यहाँ पे एकेडमीज है। उन्होंने बोला कि हमारे इंटर मियामी में अभी करंटली छः प्लेयर ऐसे हैं कि जो हमारी एकेडमीज से खेल रहे हैं। तो उन्होंने फोकस बेसिकली यहाँ पे एकेडमीज एंड ग्रास रूट के ऊपर किया है। उसके अलावा उन्होंने एक चीज़ और बोली कि आपको ओलंपिक या फिर वर्ल्ड कप जैसे टूर्नामेंट भी ऑर्गेनाइज करने के लिए देखना चाहिए, क्योंकि उससे काफ़ी बड़ा चेंज आता है। और वो वो भी बिल्कुल सही बात है, सिर्फ आप ग्रास रूट के ऊपर भी फोकस नहीं कर सकते, आपको दोनों तरफ से यहाँ पे काम करना पड़ेगा और दोनों तरफ से देखना पड़ेगा, तभी जाके आप एक as a footballing nation develop हो सकते हो। तो ये David Beckham का कहना था एंड अच्छा लगा कि भाई कुछ उनको यहाँ पे indian football के बारे में भी पूछा गया, नहीं तो भाई सारी चीज़ें हमको पता ही कि क्या हो रहा था। ठीक है, उसके बाद लास्ट में गाइस बात करते हैं यहाँ पे जो चेन्नई सिटी एफसी के ओनर थे, हम सबको पता है कि स्कार स्पोर्ट, उन्होंने यहाँ पे Cambodian league में अंगकोर एफसी में यहाँ पे कुछ स्टैक्स खरीदे हैं। तो वो यहाँ पे इंडिया विजिट पे और यहाँ पे इंडियन प्लेयर को अट्ठारह से इक्कीस साल के प्लेयर को वो यहाँ पे Cambodian league में लेके जाना चाहते हैं। That's great to सी। और यहाँ पे वो अपना खुद का स्टेडियम भी बना रहे हैं और यहाँ पे क्या बोलते हैं कि मिड टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक वो रेडी हो जाएगा। तो जो क्या बोलते हैं अंगकोर एफसी के जो ओनर है उन्होंने यहाँ पे प्रपोजल भी रखा है कि हम चाहते हैं कि जो इसका इनोग्रेशन हो स्टेडियम का वो यहाँ पे कैम्बोडिया वर्सेस इंडिया मैच से हो, तो ऐसा प्रपोजल भी रखा है। और उन्होंने बोला कि जो Cambodian league की क्वालिटी है वो I-League के जैसी क्वालिटी है, लेकिन फिजिकली और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड काफ़ी फास्ट पेस में गेम खेला जाता है। तो अगर इंडियन प्लेयर्स यहाँ पे कुछ जो यंगस्टर है वो अगर वहाँ पे खेलते हैं देन डेफिनेटली उनका इंप्रूवमेंट भी होगा। तो that's also one of the great to see. So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। Keep supporting Indian football, don't forget to like and subscribe. Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।